Hello दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सबका मेरे चैनल GAURAV CROOKS पे। तो इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं संडे NTSE का टेस्ट जो कि आज होने वाला है आपका एन टी सॉरी Punjab में। उसका सोल्यूशन लेके आए हैं पूरा एक्सप्लेनेशन के साथ, सारा समझाऊंगा आपको। पहला क्वेश्चन है फाइंड ऑड वन आउट, तो इसमें का आंसर होगा पहला वाला जेड एक्स यू क्यू, क्योंकि बाकी के सारे अल्फ़ाबेट्स में डिफरेंस कोई भी नहीं है, डिस्टेंस नहीं है एक भी अल्फ़ाबेट्स के बीच में, लेकिन इसमें डिस्टेंस है, तो इसका आंसर ये वाला होगा। फिर दूसरे क्वेश्चन तरफ चलेंगे, फाइंड ऑड वन आउट इसमें भी लिखा हुआ है, तो इसमें बी डी वाला होगा क्योंकि बाकी सारे अल्फ़ाबेट्स के बीच में दो अल्फ़ाबेट्स का डिफरेंस है, लेकिन इसमें सिर्फ एक अल्फ़ाबेट का डिफरेंस है, इसलिए बी डी ऑप्शन होगा। आप इसको मैच कर सकते हैं, बाकी के सारे में दो अल्फ़ाबेट्स का डिफरेंस है। और Telegram पे ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ मैं आपको इसका सॉल्यूशन दे दूंगा एक पीडीएफ बना के, तो उससे आप कॉपी कर सकते हैं अगर आप चाहें तो, या तो मैं एक कॉपी में लिख के भेज दूंगा। Telegram पे आप सर्च करेंगे GAURAV CROOKS तो आपको मेरा चैनल मिल जाएगा, या तो लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है। इसमें का क्वेश्चन है in open dice which number is opposite to one, तो इसका आंसर फोर होगा। इसमें कुछ रूल लगता है एडजेसेंट साइड्स वाला, आप इसको गूगल कर लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा क्या कहना है, मतलब कैसे कैसे आया ये आंसर, बिल्कुल सही आंसर है। फिर इसके बाद चलते हैं fourth question, D A S H E का मतलब है टू वन एट फोर फाइव, तो S H A D E का क्या मतलब है? तो इसमें जो वर्ड्स दिए हुए हैं सारे ही मतलब रिपीट हुए हैं। एस का वैल्यू है एट, एच की वैल्यू फोर है, ए की वैल्यू वन है।
हेलो बच्चों, पढ़ाई में डाउट्स आते हैं, घबराइए मत, सबका सॉल्यूशन है डाउटनट।
इसी तरह आप मैच करके सारे को फिल कर लेंगे तो इसका आंसर जो है वो बना के आ जाएगा एट फोर वन
बच्चों, किसी सवाल में आप अटक गए हों या तो वो आपसे सॉल्व नहीं हो पा रहा है तो बस आप क्वेश्चन की फ़ोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और विद इन फाइव सेकेंड्स आपको उसका वीडियो सॉल्यूशन ऐप पर मिल जाएगा।
टू और ई का फिर हो जाएगा फाइव। हाँ ये सही होगा, आप इसको मैच कर लेंगे।
फिर चाहे वो क्वेश्चन आपके होमवर्क का हो, सीबीएसई बोर्ड का हो, UP, Bihar, Maharashtra, Rajasthan, MP and other state boards का हो, चाहे आईआईटी, जेईई मेंस और एडवांस नीट या सिक्स टू ट्वेल्थ तक किसी सब्जेक्ट का क्वेश्चन हो, जैसे कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथ्स, आपको सारे सॉल्यूशंस मिलेंगे डाउटनट ऐप पर।
बस उसमें jumble कर दिया था, बाकी है उससे वही चीज़ सेम टू सेम। उसके बाद आगे चलते हैं पाँचवें क्वेश्चन की तरफ। इसमें सीरीज़ बनी हुई है, कंप्लीट the series करना है हमें। तो फाइव पहले एक घटा, फिर उसके बाद चार एक चार घटा है, तीन एक चार, फिर घटा है नौ, इसी की एक सीरीज़ चल के बना हुआ है।
साथ ही डाउटनट ऐप पर पढ़िए कोटा के टॉप फैकल्टीज़ जैसे GB sir, NJ sir, Akanksha ma'am, Prince sir जैसे टॉप टीचर्स से, यानी कि अब पूरी पढ़ाई होगी डाउटनट ऐप पर।
इसको आप एक बार समझने की कोशिश करेंगे, आप समझ में आ जाएगा, मैंने इसको खुद से किया हुआ है। फिर सोलह घटा है, उसके बाद पच्चीस घटा है, नौ का डिफरेंस बना के चल रहा है, नौ ऐड करके घट जा रहा है उसमें।
तीन करोड़ से ज़्यादा बच्चे डाउटनट ऐप पर पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप भी जाइए और प्ले स्टोर से डाउनलोड करिए डाउटनट ऐप।
इसका एक सीरीज बहुत अच्छे से बनेगा, मैं इसको समझाता लेकिन बहुत टाइम वेस्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप बस इसको टिक कर लीजिए, बिल्कुल सही आंसर है, मैंने इसको अच्छे से चेक किया हुआ है। इसके बाद हम दूसरे क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। हमें कुछ क्वेश्चंस नहीं मिले हैं, उसको मैं Telegram पे ऐड कर दूंगा बाद में जब मुझे मिल जाएंगे दस पंद्रह मिनट में। इसका आंसर कंप्लीट the series का है, इसका मैंने गूगल सर्च किया था, मुझे नहीं बना था तो, लेकिन इसका भी आंसर बिल्कुल सही है क्योंकि गूगल पे शो कर दिया तुरंत तुरंत। तो टू ट्वेंटी सिक्स इसका आंसर होगा, इसको आप टिक कर लीजिए। आपको मैं गारंटी देता हूँ आपके थर्टी आउट ऑफ थर्टी मार्क्स मिलेंगे अगर आप ये सॉल्व करेंगे तो।
बस जो क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे नहीं दिए हैं उसको आप Telegram पे जाके चेक कर लीजिएगा, पुरान मैंने गलत आंसर नहीं देना चाहता। इसमें भी कंप्लीट करनी है हमें सीरीज़। तो पहले छः मल्टीप्लाई हुआ, फिर उसके बाद छः थ्री का अठारह, सिक्स थ्री ज़ा एटीन मल्टीप्लाई हुआ, फिर फिफ्टी फोर बढ़ा है, एटीन थ्री ज़ा फिफ्टी फोर। उसके बाद नाइन्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। अगर ब्लू रेड है, रेड ग्रीन है, ग्रीन ब्लैक है तो और ब्लैक वाइट है, तो कलर ऑफ ग्रास क्या है? तो ग्रास का कलर ग्रीन होता है और ग्रीन को हमने ब्लैक कहा है, इसलिए ब्लैक होगा। बी वाला ऑप्शन सही है। उसके बाद हम चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। टेंथ क्वेश्चन है, which of the following operation will result twenty two. इसको आप कैलकुलेशन करने के बाद आपको लास्ट वाला पॉइंट जो है बिल्कुल सही मिलेगा। मैं अभी बता देता हूँ। पहले ट्वेल्व डिवाइड बाई एट करेंगे तो वन पॉइंट फाइव आएगा। उसके बाद उसमें मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटीन तो लगभग ट्वेंटी आ जाएगा हमारा। थर्टीन में से फिफ्टीन माइनस करेंगे तो माइनस टू आ जाएगा, ट्वेंटी फोर आएगा, सॉरी ट्वेंटी नहीं आएगा, ट्वेंटी फोर आएगा। फिर ट्वेंटी फोर में से माइनस टू कर देंगे तो ट्वेंटी टू आंसर आ जाएगा। ये बिल्कुल सही होने वाला है। फिर लीप ईयर आप जानते हैं चार साल बाद रिपीट होता है, तो ट्वेंटी ट्वेंटी के बाद टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर में आने वाला है। ये भी आप फिल कर लेंगे आराम से। चार साल में रिपीट होता है, three sixty days, three sixty six days होते हैं उसमें। फिर ट्वेल्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। सर्कल को R I C E L C लिखा हुआ है, यानी कि स्टार्टिंग के तीन वर्ड को पहले लिखा हुआ है अपोजिट साइड में, फिर लास्ट के थ्री वर्ड को अपोजिट में लिखा हुआ है, मतलब जंबल करके पीछे से। If a certain code language name is O Y P A then how would team be written in code language. इसका answer U U C D I होगा। इसका एक बहुत अच्छा सा ट्रिक लगेगा, आप इसको अच्छे से अगर समझेंगे तो समझ में आ जाएगा आपको। टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, चलते हैं आगे। बिल्कुल सही आंसर है, इसको आप टिक कर सकते हैं। फिर देखते हैं फोर्टीन क्वेश्चन। एक कोई आदमी है जो पाँच फीट चढ़ता है और चार फीट नीचे फिसल जाता है हर सेकंड, तो एक सेकंड में वो एक फीट चढ़ रहा है। तो अब ये पूछा गया है तो एक साठ सेकंड में वो कितना चढ़ता है, तो साठ सेकंड में वो साठ फीट चढ़ेगा, क्योंकि पाँच फीट चढ़ के चार फीट फिसल जा रहा है, तो एक ही फीट उसकी मतलब रिजल्टेंट जो वैल्यू है वो एक फीट हो रही है, तो सिक्सटी इसका आंसर होने वाला है। फिर हम आगे चलेंगे fifteenth question, pointing to a man in the photograph of women, मतलब एक लड़की है जो कहती है कि मेरा ये जो लड़का है वो मेरी बहन की मम्मी का के हस्बैंड का बेटा है, यानी कि मेरा भाई है, क्योंकि बहन जो होती है उसकी मम्मी हमारी मम्मी होगी और पापा उनके हस्बैंड हो जाएंगे और उनका बेटा हमारा भाई हो जाएगा, तो इसका ब्रदर आंसर होगा। आप इसको एक बार से लॉजिकली लगा के देखेंगे। फिर उसके बाद if the sum of first twenty even natural numbers is equal to k times, तो ट्वेंटी इवन नेचुरल नंबर्स का सम होता है वन हंड्रेड टेन और इसका होता है हंड्रेड, तो ट्वेंटी वन अपॉइंट ट्वेंटी जो है बहुत ही नियरेस्ट वैल्यू आ रही है मेरे कैलकुलेशन के बाद, तो यही आप टिक करिए, ये सही है बिल्कुल। फिर आगे चलते हैं। A solid sphere of radius eight centimetre is melted, मतलब कोई स्फेयर है जिसको जो आठ सेंटीमीटर रेडियस का है उसको मेल्ट किया गया, तो कितने अलग छोटे छोटे स्मॉल स्फेयर्स मिलेंगे दो सेंटीमीटर के, तो चौंसठ स्फेयर्स मिलने वाले हैं हमें। इसको आप टिक कर लीजिएगा, बिल्कुल सही है, मैंने इसको कैलकुलेट किया हुआ है। फिर आगे चलेंगे इक्कीसवां क्वेश्चन, इसका होगा पेंटापोटामिया। ये मैंने गूगल पे सर्च किया था, इसका आंसर आपको मिल जाएगा गूगल सर्च करने पे, एकदम सही है।
आगे का क्वेश्चन देख लेंगे। जो क्वेश्चन नहीं मिले मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा आगे चल के, आप बिल्कुल चिंता मत करिएगा, कुछ क्वेश्चन छूट गए हैं। फिर कौन सा फंडामेंटल राइट है जो नहीं दिया गया है इंडियन सिटीजन्स को? तो राइट टू प्रॉपर्टी है, नहीं दिया गया है हम लोग को। बाकी के तीन राइट्स जो हैं वो हमारे पास हैं और इसको हम एक्सरसाइज भी कर सकते हैं, लेकिन ये चौथा वाला पॉइंट बिल्कुल गलत है। फिर ट्वेंटी थर्ड में देखते हैं what is the determiner of investment, यानी कि इन्वेस्टमेंट करने का मतलब बेस क्या होता है, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है। जितना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा उसी बेस पे हम उसको इन्वेस्टमेंट उतना बड़ा करेंगे। उसके बाद आगे चलते हैं twenty fourth question, Ranjit Singh कहाँ पे किस किस मिसाल में पैदा हुए थे? तो सुख सुखर सॉरी शुकर चरिया मॉल मिसाल में, चकिया, शुकर चकिया मिसाल में पैदा हुए थे। फिर पच्चीसवां क्वेश्चन है कि सार्क में कितनी कंट्रीज़ हैं? तो सार्क में 2019 में आठ कंट्रीज़ ने हिस्सा लिया था, तो आठ का आंसर इसका सही होगा। उसके बाद छब्बीसवां है कि कोई इमेज है जो वर्चुअल इरेक्ट और लार्जर देन द ऑब्जेक्ट है, तो जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो कहाँ रखा हुआ है? तो जो ऑब्जेक्ट है वो प्रिंसिपल और फोकस के बीच में होगा, तभी ऐसी इमेज फॉर्म होगी। आप इसको भी टिक कर लीजिएगा, लास्ट वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है इसका, आगे आप देख लेंगे। एक बार मैच कर लीजिएगा आंसर्स को, लेकिन मैक्सिमली क्वेश्चंस बिल्कुल सही हैं। फिर इसका क्वेश्चन है कोई एच सी एल को अगर हम आयरन पाउडर में मिलाएंगे तो क्या निकलेगा? F E C L plus H two निकलेगा, मतलब हाइड्रोजन गैस इवॉल्व हो जाएगी और एफ ई सी एल में यानी कि आयरन क्लोराइड प्रोड्यूस होगा। उसके बाद हम आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन में। ट्वेंटी एट क्वेश्चन है द लीस्ट डिस्टेंस, यानी कि सबसे कम दूरी जहाँ से हमें अच्छे से दिखाई दे सकता है कोई यंग एडल्ट यानी हम लोगों के लिए, तो वो पच्चीस सेंटीमीटर हो गया, यानी किसी भी सामान को आप पच्चीस सेंटीमीटर की दूरी से देखेंगे तो आपको क्लियर दिखेगा वो। उसके बाद है magnesium ribbon is burnt in air, air में अगर हवा में अगर मैग्नीशियम रिबर को बर्न करेंगे बर्न करेंगे वाइट पाउडर के साथ तो क्या मिलेगा? तो मैग्नीशियम क्लोराइड मिलेगा, इसका आंसर ये होगा, सॉरी मैग्नीशियम ऑक्साइड मिलेगा, मैंने थोड़ा गलत बोल दिया उसके लिए सॉरी, सेकेंड वाला ऑप्शन सही है। फिर लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, the human eye forms the image of an object, मतलब हमारी आंख जो है वो इमेज कहाँ बनाती है? तो रेटिना में बनाती है, ये आपको पता होगा बहुत अच्छे से। थैंक यू दोस्तों, यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए लाइक कर लीजिएगा, अगले पार्ट्स आते रहेंगे।